आदिन नदाना विर्मनी सिक्खा पदंस्माद यानी आदिन नदाना विर्मनी सिक्खा पदंस्माद धमपद गाथा कथा नमबर 7575 ये गथा और काथा बहुत अच्छी है और बाल बग्गों की अंतिम गाथा है और अंतिम होने के बाद भी ये सबसे बहतनी गाताओं में एक आती है वन वासिक तिस्से थेर की कहानी है वन वासिक की का मतलब है जो वन की अंदर रहता है इसको आज की रेट में वन वासिक बोलते हैं पराने समय में में इनको वन वासिक बोला करते थे यानि जो वनवासी लोग हैं वो जो आदिवासी लोग हैं वो बहुत पुराने लोग हैं तो जो वन में रहते थे वो वनवासी होगे और जो पहले से रहते हैं वो आदिवासी लोग होगे तिस्से तरके एक छोटा सा बच्चा था साथ साल का तिस्से नाम बहुत ज़्यादा मसूर है तिस्से का मतलब है तीन के लिए गुद्ध के लिए धम के लिए और संग के लिए बहुत लोगों में उसे में नाम था तिस्से तिस्सा तिस्से तिस्सा मतलब दड़कियों का नाम और तिस्से लड़कों का नाम तो तिस्य नाम का एक बच्चा था जैसे आज की समय में हम Rाजु नाम बहुत famous समझते हैं या जैसे मुन्ना है या बबलु है यह कुछ नाम ऐसे हैं जो बड़े famous हैं और बोलते रहते हैं वैसे उस समय तिस्य और तिस्य नाम बहुत ज़ा famous थे तो ये साथ साल का बच्चा होने में इसमें एक अधुत कला थी जो उस समय सारी पतु थे उन्होंने पहचा लिया हालागी बच्चों को पवज़ित नहीं किया जाता मगर उसमें खास बात थी और उसको अपने साथ ले जाके धंसिखाया विपसा सिखाई उसके बाद में वो इक जंगल में चला गया और वन में रहने लगा तो उसका नाम वन वासिक पड़ गया वन मासिक तिस से थेर हो गया तीन महिने उसने लगातार बहुत ज़्यादा मेहनत की और मेहनत करने के बाद में वो आरत भी हो गया तो लोग उस छोड़े से बच्चे को जो चीवर में घूमता था चैता था क्यूँकि चीवर को देख के बहुत इजजत होती थी उसके छोटे कदगों देखके क्योंकि देखके तो सोचे थे कि ये क्या जानता हुआ क्या नहीं मगर चुकि इसने चीवर पहना हुआ है तो उसको कुछ ना कुछ खाने को प्रिंडदान जब दिया करते थे तो वो ये ही कहता था हम ऐसा सुखी रहो दुखो से मुक्त रहो सुखी रहो दुखो से मुक्त रहो ये उसके दो सेंटेंस उसका तक्या कलाम एक रहसे बने वोगे थे कुछ भी देना सुखी रहो और दुखो से मुक्त रहो एक बार वसा वास में वहां के जो खेती लोग थे खेत के लोग थे, खेत का मनलद छेत के लोग थे, तो जो उस खेत के लोग थे चाराओ, उन्होंने सभा की कि हमें यहां धंग देशना कराने चाहिए और सारी पुत को बलाना चाहिए, तो उन्होंने सारी पुत से निवदन किया कि आप आईए और हमारे खेत में, यानि हमारे छेत्र में धम की दिख्षा दीजिए धम की दिख्षा दीजिए धम दीजिए तो सारी पुत ने कहा कि आपके यहां तो अरह तो थेर रहते हैं तिस्य थेर वन वासी की हैं आप उनसे क्यों नहीं धम सीखते धम लेते तो उन्होंने कहा जी कि वो तो जब भी हम उनसे मिलते है उनको नमस्कार करते हैं तो वो हमें कहते हैं कि सुखी रहो और दुखों से मुक्त रहो और तो कुछ बोलते नहीं हूँ तो हम उनसे क्या लें तो वहाँ भिक्कुर संग में चचा चली और चचा चलने के बाद में ये टैह हुआ कि जो उस छेतर के अंदर धम देट देशना देंगे वो तिस्य थेर ही देंगे और ये बात तैह हो गई और उनको बता दिया कि आप कहां देशना उजिन होगी आप जाईए और त्यारी कीजिए देशना की वहाँ त्यारी करने लगे सही समय पे वहाँ पूरा भिक्कु संग भलवान बुद्ध के साथ में आ गया और उससे पहले तिस्य थेर को ये बोल दिया कि देशना आप नहीं करनी है आप नहीं बताना है कि सुखी रहो और दुखों से मुक्त रहो कैसे होता है वो अपने त्यारी करने लगे क्योंकि उनके पास जुम्यदारी आ गई आरत ते वो तो सही समय पे जब देशना हुई और देशना के सब बैठे तो इससे थेर में बहुत सालीन तरीके से बहुत चोटे-चोटे सरल-सरल वाक्यों में बड़े ही सरल तरीके से दाओं की लें सामें वही चोटे-चोटे ध्रान देते हुए पूरा ध्रम समझा दिया पूरा ध्रम समझाने के बाद में भिक्कु सेर जो भिक्कु संग था वो पूरा आत्म विबोर हुआ और वहां बहुत सारे लोगों की पार्मिता बढ़ गई कुछ महां सोतापन हो गए कुछ महां तिस्य थेर की फिर भिक्कु संग में बात आई बात चली के तिस्य थेर ने तो कमाल कर दिया और तिस्य थेर ने तो ऐसा किया भगवान बुद्रे सारी पुत्र की बड़ी बुरी बुरी प्रस्नाशा की और तब जो ये गाता कही उस गाता को बोते हैं गाता नमबर 75 पिछ सारा सामान जिसके पास जो बन पड़ा वो उसने वो तिस्य थेर को दिया नकर तिस्य थेर ने उस सामान की तरफ देखा भी नहीं और तिस्य थेर सामान रोप से जैसे होते थे वैसे उठे जैसे वो थे और अपने विक्कु संग के साथ साथ चले गए लोग वोग बड़ा अईया ही लाब उपनिसा उपनिसा बोलते हैं कारण या साधन या रास्ता दूसरा निब्बान माने मुश्का, निर्बान का और गामनी माने जाने का पत रास्ता, यानि कि लाब का रास्ता कोई दूसरा है और जो निब्बान प्राप्त करने का रास्ता है वो कोई दूसरा है, एव मेतंग अभी एयाए, अभी एयाए का मतलब है भली भाती पहचान कर और एव मेतन का मतलब है इस प्रकार को यानि इस प्रकार से भली बाती पहचान कर भिक्कू बुद्द से सावको यानि जो भिक्कू है बुद्द का सावक है बुद्द का सिस्से है सक्कारंग ने अभी नंद दे सक्कारंग का मतलब है सत्कार आदर सम्मान जो सत्कार होता है आनंद सम्मान होता है ने अभी नंद दे उसका नहीं करता अभी नंदन दे यानि कि उसको अभी नंदन नहीं करता उसको कले से नहीं लगाता उसको साथ नहीं रखता विवेक मनु बु हे विवेक मनु बु हे विवेक का मतनब है एकांत में यानि एकांत में मन लगाता है मनु माने मन को यानि मन से एकांत को मन में लगाता है बु माने होता है बढ़ाता है यानि कि एकांत में जाता है और अपने मन को बढ़ाता है ये वहाँ इस बात की गाथा कही उन्होंने इसका मतलब है कि दो तरह के मार्ग होते हैं जो भिक्कू के होते हैं एक तो होते हैं कि आदा सत्कार वाले और लाब वाले जिसमें उसको लाब मिलता है पैसा मिलता है, चीवर मिलता है, खाना मिलता है और दूसरा उसका होता है अन्यमार्ग जहां वो चलता है जहां उसको निब्भान मिलता है जहां मुक्तात होता है तो जो बुद्ध का सावक है सिख है सीखा हुआ जो जानकार है भिक्कु है वो दूसरे लाब को पकड़ता है जिसमें निब्भान आता है वो कोई भी अविननन सम्मान को अपने गले से नहीं लगाता और वो एकांत में जाके अपने मन को कंट्रोल करना सीखता है और निबान को प्राप्त करता है यह है गाता कथा नमबर 75 आप इसको और भी अगर सल सब्दों में समझा चाहें तो इस पिकार है कि जब कोई भिक्ग कहीं आता है या जाता है जो बुद्ध का सावक है और सिखता है तो उसको भूट सारे लोग अपनी क्रिटग्धा से बड़ा मान समान देते हैं पैसा देते हैं, समान देते हैं मगर दो रास्ते जाते हैं वहां से, कि या तो वो उसको ले ले सामान को, और सामान का उप्योग करे, और या फिर उसको छोड़े, और अपने मन को ठिक्टा करे, और अपने मन को एकांत में लगाके निब्बान प्राप करे, तो जो भिक्कू होता है, जो बुद्ध का सावक होता है, जो बुद्ध का सिस्य होता है, वो दूसरा रास्ता अपनाता है, और निब्बान को चाता है, धन्यवाद को. आप सभी से ये निविदन है, कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामूँ संगं सरेनं गच्छामूँ बूतियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामूँ बूतियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामूँ बूतियं पी धम्ममर्सरेनं गच्छामूँ बूतियं पी नम्मं सर्नं गच्छादी, तोधियं पी सर्णं सर्नं गच्छादी, तोधियं पी बुद्धं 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 सर्नं गच्छादी, तो पीधों तमसरहक चाहामी दीयम्-पी धंममर्से मुझाहामी देद्यम्-पीधहमं सर्णं चाहामी दीयमकीन पीधंगर्से मुझाह जरीजर्से मौझाहामी तैतियं पिसन्दं सर्णं पिर्शामी साथो, साथो, साथो कामे सुमिछ चरविर्मनी सिखाप धिंग स्माधियामी कामे सुमिछ चरविर्मनी सिखाप धिंग स्माधियामी